तो गाईस हम लोग जा रहे हैं किसनपूर सेवलिंग का वीडियो होनाने के लिए और रास्ते में देख सकते हो कितना ज्यादा अभी मतलब मौसम बहुत ही खराब होने वाला है हवा भी चल रहा है तो चलो फाइनली हम किसनपूर में पहुंच चुके हैं दोस्तों और यहां पूलिस वाले उठा के लिए तो उसको भी देखेंगे यह ऐसे बोल रहे हैं पूछेंगे चलो आप वीडियो में आगे बढ़ते हैं और आपको से बात भी करते हैं तो नमस्कार दोस्तों आप सभी लोगा स्वागत करते हैं हमारे निए व्लोग में तो दोस्तों हम लोग हैं फिर से एक बार जाने मने गाओं किशनपूर और यहां पूछ देख सकते ह हैं जैसी के पहले कुछ मेहनों पहले यहां पे बहुत की ज़्यादा भुल हुआ करता था लेकिन आज के डेट में यहां पर कोई भी नहीं इंए देख सकते हो और यहां पे कितनी चोटी चोटी प्यारी प्यारी सुंदरे सुंदरे दुकाने थी बट अब वहां पे कोई भी नजर नहीं आ रहा है और आज है सोंबार तो सोंबार को हम फिर से आये हैं लेकिन यहां पे कुछ भी नहीं दिखाई दे रहे हैं ना कोई भी जहां कभी सोसल मेडिया यहां पे चाया हुआ करता था और लोगों की हमेशा भीर हुआ करती थी आस वहा जगा पूरी तरिके से विरान हो चुका है ऐसा क्यूं हो रहा है सोसल मेडिया में कहुँ आएसे वीडियो हैं जो कि फ्रॉट टाइप के बनाए हुए हैं उनका कहना है कि यहाँ पे बहुत सारे फ्रोड काम किये जा रहे हैं कई लोगों को कहना है कि खेत का मालिक मर गया और कई लोगों का कहना है कि खेत का मालिक बहुत ही पैसे कमा रहा है करोड़ पती बन गया भीखारी बन गया ऐसे ऐसे वीडियो अपलोड किये जा रहे हैं और वही लोग दावा कर रहे थी कि पहले जब स्टार्टिंग में लोगों की भीड हुआ करती थी तो यही लोग फिर से दावा कर रहे थी कि किसनपूर में सच में की सिवलिंग है और ये भी बता जा रहा है कि किसनपूर में सिवलिंग नहीं है इसको कोई उखाड के ले गया चोरी कर के ले गया ऐसा बोलना है आपको ये बता दें कि किसनपुर में अभी भी सिविलिंग है जीन्स की पूजा की जाती है यहाँ भी लोग आते हैं जादल भीड तो नहीं होता बट लेकिन यहाँ दरसन करने के लिए बहुत सारे लोग आते हैं मतलब कि दिन में कम से कम 200-300 लोग तो आते ही हैं गाड़ी, मोटर या और कुछ अपने साधन के अनुसार आते हैं जहां यहाँ पे देख सकते हो पहले काफी जादे भीड हुआ करती थी यहाँ पे दुकानी भी थी लेकिन आप वही पे दुकान मुकान कुछ भी नहीं है, ना ही लोग हैं बस सीधे जाओ और सीलिंग के दर्सन करनो ऐसे अब सिस्टम चल रहा है क्योंकि यहाँ पे भी मंदिर बनाया जा रहा है दोस्तों और यहाँ पे भव्य मंदिर बन गए है, उनकी बात ना मानकर आप अगर सही तरीके से सही एंगल से देखें तो यहाँ पे कोई भी अफवा वाला काम नहीं हुआ है आपको किसी भी धोखा धड़ी का काम नहीं हुआ है, खेत के मालिक ने एक स्वयम बताया है, क्योंकि खेत के मालिक को मर गया पैसा लेकर भाग गया, ऐसा भी बोलना है सोसल मेडिया में, ऐसे भी वीडियो अफलोड हो चुके हैं अफवा वीडियो मत बनाया करो जो कि सोसल मेडिया में जोरो सोरो से चाया हुआ है, कई सारे ऐसे हैं और मुझे मजबूरी में मुझे भी ऐसा ही थमनेल लगाना पड़ा तो उसके लिए मैं आपसो भी को माफी मागना चाहूँगा और यहाँ पे पहले बहुत ज़्यादा भीण हुआ करती थी अभी नहीं है इसी के चलते ही यह लोग ऐसे वीडियो बना रहे हैं आप कभी धार्मी किस्तल गए होंगे तो आपने देखा होगा कि वहाँ पे भी काफी जादे भीण होते हैं और कुछ चीदन कोई भी भीण नहीं होता उस जगह में बात की जाए यहाँ से आसपास में ऐसे धार्मी किस्तल की तो राजिम हो गया उडिसा में हो गया नवसी मिलाद और हरी संकर हो गया चंडरपूर हो गया ऐसे जगह में भी काफी जादे भी होते हैं लेकिन कुछ शिजन में वहाँ भीण कम हो जाते हैं इसे उनको मानना तो नहीं छोड़ते हैं उनकी फूजा तो नहीं करना चाहते क्योंकि भगवान तो हब तरफ रहते हैं दोस्तों सभी जगह रहते हैं आप यहाँ पे भी हो और वहाँ पे भी है सभी जगह रहते हैं तो आए आपकी आस्था के उपर डीपेंड करता है दोस्तों कि आपको किस पे मानना चाहिए और किस पे नहीं मानना चाहिए यही मानना है, अगर मानो, तो पत्तर भी भगवान है और नामानो तो भगवान भी पत्तर है, तो आपको कहा लगता है? कॉमेंन करके जरूर से मताना। और हम लोग आप तक संपुर के सेलिंग के भिका रही थी और होटल भी थी कई सारे बहुत सारे ऐसे दुकाने थी जो कि यहाँ पर पुरा भरी पड़ी थी यहाँ पर लोगों का आना जाना इतना ज्यादा था कि बहुत ही ज्यादा इसमें तकलीफ होती थी लोगों को आने जाने में और इसी रास्ते में से बहुत सारे जो कि आते थे तरस रदालू और इसी में लाइन लगकर आगे जाते थी तो हम लोग ज़ादा आपको वेट नहीं करवाएंगे हम लोग सिधा चलेंगे चलो जो जहां से लाइन स्टार्ट होती थी जहां से लोगों का पहरेदारी होता था वहां से ही चलते हैं और आपको दिखाते हैं वहीं से आप कभी आए होंगे तो यहां पे देखे होंगी काफी ज़्यादा भीर होते थे क्योंकि यहां पे लोगों की बहुत ही ज़्यादा भीर हुआ करती थी उसका मतलब यह है दोस्तों कि यहाँ पे जो लोग टाइम निकाल कर यहाँ पे आये थे सिवलिंग के दरसन करने के लिए वो लोग उनके पास इतना टाइम नहीं है कि यहाँ पे दरसन करने के लिए आये और आप भी कभी आये होंगे तो आपके भी टाइम निकाल कर ही आये होंगे तो इस जगह अभी गर्मी के सीजन है दोस्तों तो गर्मी काफी ज़्यादा बढ़ गया है इसलिए यहाँ पे भीड नहीं हुआ रहा है और लोगों का कई सारे का कहना था कि यहाँ पे सीजन नहीं है तो हम लोग चलो चलते हैं पहले सीजन के आपको दर्सन करवाएंगे और यहाँ पे देखो अभी भी कुछ लोग आते हैं और यहाँ पे देखो मेरे मामा कुछ-कुछ खरीद रहे हैं और यहां पर कुछ लोग आते हैं तो इस्टॉल भी लगा हुआ है जैसे कि आप देख सकते हो और यह थोड़ा मतलब अंदर में हैं दोस्तों सेलिंग के नजदी की है और देखो गाड़ी मोटर भी यहां पर है कि अभी लोग आ रहे हैं देखने के लिए और टाइम निकाल कर आते हैं कई सारे लोग और यहां पर देखोओ एक पीकप भी आता है और आपको दिखाते हैं कितने से अफवा विडियो ना बनाएं जिससे सोचल मेडिया पर गलत किसी भी प्रकार की जानकारी फैले तो हम लोग आपको दिखाते हैं से लिंग जहां पर इस्टार्ट होता और इसी रास्ते से सबसे पहले लाइन लगाकर लोगों की काफ़ी जादा भीड़ होती थी समस्या को देखकर इन लोगों ने ऐसा मतलब की जाने के लिए बनाया हुआ था जो की क्रमबत होकर सिधा जाते थे और सिलिंग के दर्सन करते थे और उनकी पूझा करते थे और यहा बाहर साइड नारियल वारियल टंगे हुए हैं तो हमने सोचा इधर से चलो भूम के चलते हैं और आपको सीलिंग के दर्शन करवाते हैं और यहां पर इटाव इटा भी है देख सकते हो मंदिर का काम बनना इस्टार्ट हो गया है दोस्तों इसलिए भी लोग मतलब कि काफी ज परशन करा देते हैं यहां भी कहना है कि सीलिंग चोरी हो गया लेकिन आपको दिखाते हैं दोस्तों यहां पर सीलिंग है या नहीं है तो देख सकते हैं यही वही मंवा का पेड़ है जहां पर सीलिंग प्रकट हुआ था और अभी मंदिर का काम स्टार्ट हो चुका है देख का बताना है लेकिन आपको बता दें कि यहां पर अभी विसीलिंग है जैसे कि आप देख सकते हो लोगों की पूजा पाट किया जाता है और इसके पीछे साइड भी देखो इस्टोरेज है मतलब यहां पर बना रहे हैं यहां पर धर्मिक साला भी बन रहा है अगर लोग बाहर से आते हैं तो वहां ठैर सके और नारियल के यहां पर मन्नते मांगी गई है जो टंगे हुए नारियल है और यहां से लोगों को भी बात किया हम ले तो उन्होंने भी बताया कि लोगों काफी ज्यादा कम हो गए है इतना ज्यादा नहीं आ रहा है तो इनका भी कहना है कि हम सटाट करेंग और जल्दी खतम करेंगे ऐसा बोलना है क्योंकि बहक्त जादा आते हैं तो इसमें बनाने में दिक्कत होता है दोस्तों समाना इधर करने में और पहले जो नारियल चड़ाए गए थे वो यहाँ पे हैं देख सकते हो कापी ज़्यादा नारियल हैं यहाँ पे तो हम लोग ज़्यादा कुछ नहीं बोलेंगे दोस्तों आपको आप खुद समझदार हो आप अपवा वीडियों से बचे रहे हैं किसंपूर में अभी विडियो बनाई है कि पूली्ज लोग ले गया है बोल के बोड रहे हैं मतलब उनका कहना है कि यहां पूरी तरीके से अभवा विडियो वनाया गया है और आपको अभी है परजात के भी आया हूं तो मेरा गलास उप्रा नारियल और यह है देख सकते हो इसमें काफी ज्यादा पहले भीड़ हुआ करती थे लेकिन अभी पूरी विरान है तो भीड़ से कोई लेना देना नहीं है दोस्तों अपना और यह था यह वीडियो आपको कैसा लगा कॉमेंट करके जरू से बताना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सस्क्राइब कर देना तो चलो नेक्स वीडियो मिलते है आज के लिए बस इतना ही बाई बाई